तो दोस्तों फाइनली वो फिल्म रिलीज हो चुकी है जिसका इंतज़ार हम लोग काफ़ी लंबे समय से कर रहे थे। केजीएफ चैप्टर 2 जब हम लोग बाहर निकल रहे थे फिल्म देखकर, तब हमें इंतज़ार था कि भाई अब भाई नेक्स्ट salaar होगी और वो भी ज़बरदस्त निकलेगी। क्या ये फिल्म ज़बरदस्त निकली है? फिल्म का रिव्यू थोड़ा डिटेल में करेंगे। चलिए, तो प्रशांत नील का डायरेक्शन है, फिल्म शुरू होगी तो आपको पता चल ही जाएगा। प्रशांत नील का एक डायरेक्ट करने का जो तरीका है ना, केजीएफ चैप्टर 1 और 2 में वो तरीका हमने देखा, वही तरीका यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। फिल्म की मेकिंग, फिल्म का स्वैग, हीरो का स्वैग, हीरो का चलना, हीरो की एंट्री, कलर ग्रेड, फिल्म की मेकिंग, सब कुछ यहाँ पर केजीएफ वाला है। आपको लगभग लगभग केजीएफ की फीलिंग ही आएगी। तो आपको केजीएफ की मेकिंग पसंद है, केजीएफ का तरीका पसंद है, तो लगभग लगभग ये फिल्म आपको पसंद आएगी। पहले आपकी स्टार्ट में स्टोरी को बिल्डअप किया गया है, कहानी को बिल्डअप किया गया है, तो लगभग लगभग थोड़ी सी आपको स्लो भी लग सकती है। इंटरवल ब्लॉक आपको पसंद आएगा। इंटरवल के बाद स्टार्टिंग में थोड़ी फिल्म बोर करती है, थोड़ी लंबी भी लग सकती है, लेकिन जैसे जैसे क्लाइमेक्स की ओर फिल्म बढ़ेगी भाई ये फिल्म जो है ना वो ट्रैक पर आ जाएगी और उस तरह से ट्रैक पर आएगी कि अंत में एक ऐसी जगह पर आपको फिल्म छोड़ेगी कि इंतज़ार रहेगा पार्ट नंबर 2 का। लेकिन आप सीट छोड़कर चले जाना, यहाँ पर कोई भी पोस्ट क्रेडिट सीन नहीं रखा गया है। लेकिन हाँ, एक बात यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ, पार्ट 1 दोस्तों आपको जैसा भी लगे, आपको जिसको जैसा भी लगे, मुझे ये लगता है फिल्म का अंत देखकर कि पार्ट 2 जो आएगा ना वो एकदम ज़बरदस्त आएगा। देखिए जिस तरह से फिल्म की मार्केटिंग हुई थी ना salaar की, कि बहुत ही एक्शन सीन है, वो है, ये है, तो उस लेवल का एक्शन मुझे यहाँ पर नहीं लगा। मतलब कि एक्शन अच्छा है, जितना भी है, जितने भी सीन है काफ़ी अच्छे से डिज़ाइन किए गए हैं, जबर वो स्पेशल वो मुंडी वाला, आप मुंडी वाला सीन देखना ज़बरदस्त है। तो जितने है वो ज़बरदस्त है, लेकिन मैं यार और उम्मीद थी मुझे कि भाई salaar में भर भर के एक्शन देखने को मिलेगा, क्योंकि मार्केटिंग ही इस तरह से की गई थी भाई फिल्म की। लेकिन उस उम्मीदों पर यह फिल्म खरी नहीं उतरी। बाकी मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि फिल्म में बिल्कुल एक्शन नहीं है, एक्शन है, लेकिन लेवल वो नहीं है। तो प्रभास के फैन को तो डेफिनेटली फिल्म पसंद आएगी। प्रभास के जो डाई हार्ड फैन है प्लस जो मास लवर है, उन्हें यह फिल्म डेफिनेटली पसंद आएगी। एक्टिंग की बात करें दोस्तों तो प्रभास की एक्टिंग अभी भी ठीक ठाक ही चल रही है। पता नहीं प्रभास का अब क्या हो गया है, उनके जो एक्सप्रेशन होते हैं ना वो सेम ही होता है हर सिचुएशन में। एक्शन वाला हो या फिर रोने धोने वाला हो या फिर कोई भी हो, मतलब कॉमेडी वाला हो, इमोशनल वाला हो, कोई भी हो, Prabhas के एक्सप्रेशन में अब कुछ फर्क बर्क दिखता नहीं है। Prabhas की एक्टिंग ठीक ठाक सी है। पृथ्वीराज की एंट्री इंटरवल के बाद होती है, तो पृथ्वीराज का काम भी अच्छा बोल सकते हैं। बाकी जितने भी कलाकार हैं सभी ने अपने अपने काम को अच्छे से किया हुआ है। फिल्म के नेगेटिव पॉइंट की बात करें तो देखिए, स्टोरी जो है फिल्म की वो कोई नई नहीं है, यूनिक नहीं है। रिवेंज ड्रामा फिल्म है और इस तरह की स्टोरी ऑलरेडी देखी हुई है, तो ये लगभग लगभग फिल्म का माइनस पॉइंट होगा उन लोगों के लिए जिन लोगों को यूनिक देखना है, अलग देखना है। बाकी भाई जिन लोगों को सिर्फ एक्शन से मतलब है, Prabhas के फैन है, केजीएफ की मेकिंग पसंद है, केजीएफ पसंद है, तो उन लोगों को ये फिल्म डेफिनेटली पसंद आएगी। लेकिन मैं आपको बता दूं, केजीएफ जितनी उम्मीद लेके मत जाना, क्योंकि केजीएफ में अच्छे अच्छे डायलॉग थे, फिल्म के गाने भी ज़बरदस्त थे, फिल्म का बीजीएम भी ज़बरदस्त था, लेकिन यहाँ पर उन सब की कमी थोड़ी थोड़ी महसूस होगी। फिल्म का बीजीएम ठीक ठाक सा है, एक्शन अच्छे है, बाकी गाने जो फिल्म के हैं वो भी उतने इम्प्रेसिव नहीं है। फिल्म में इतने अच्छे डायलॉग्स भी नहीं है जितने यश भाई हमारे केजीएफ में बोलते थे, तो कई सारी कमियां महसूस होगी। तो फिल्म देखने जा रहे हो तो ऐसा मत सोचना कि भाई वाह केजीएफ देखने जा रहे हैं, इतनी उम्मीद मत लगाना, वरना बिल्कुल निराश हो जाओगे। तो इन शॉर्ट बोलूं दोस्तों तो फिल्म जो है वो केजीएफ का बाप तो नहीं है, लेकिन केजीएफ का बेटा इसे आप बोल सकते हो। एक्शन पसंद है, इस साल हमने बहुत एक्शन फिल्में देखी है, एक्शन पसंद है तो डेफिनेटली ये फिल्म आपको कहीं ना कहीं पसंद तो आएगी। मेरी तरफ से फिल्म को 5 में से 3 स्टार। धन्यवाद।